Hello students, ncert science class 9 के इस video में आपका स्वागत है। ये video रिलेटेड है class 9 science के chapter 6 उत्तक से। इस video में हम अभ्यास के सभी प्रश्नों का उत्तर जानेंगे। आपके एनसीईआरटी बुक्स के एक्सरसाइज में जितने तरह के क्वेश्चंस दिए गए हैं सभी क्वेश्चंस को हम बारीकी से समझेंगे और उसका उत्तर लिखने का कोशिश करेंगे। इस प्रकार ये video आपके लिए काफी हेल्पफुल होने वाली है। तो आइए video हम शुरू करते हैं। एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन, उत्तक को परिभाषित करें। इस प्रश्न में हमें बता रहा है कि उत्तक किससे कहते हैं। तो आइए इस प्रश्न का हम उत्तर लिखने की कोशिश करते हैं। कोशिकाओं का वह समूह जो संरचना एवं कार्यों में समान होता है तथा किसी विशिष्ट कार्य का संपादन करते हैं, उत्तक कहलाते हैं। बहुकोशिकीय जीवों में क्या होता है कि कोशिकाओं की समूह होती है जिसमें प्रत्येक कोशिका की संरचना और उनके कार्य एक समान होते हैं और इस प्रकार कोशिकाओं के समूह किसी विशिष्ट कार्य का संपादन करते हैं, तो इससे हम उत्तक कहते हैं। अगर हम उदाहरण की बात करें तो तंत्रिका उत्तक, पेशीय उत्तक, रक्त, अस्थि इत्यादि उत्तक के उदाहरण हैं। अब हम अगला प्रश्न देखेंगे। प्रश्न संख्या 2, कितने प्रकार के तत्व मिलकर जाइलम उत्तक का निर्माण करते हैं, उनके नाम बताइए। जैसा कि हम जानते हैं कि पौधों में जाइलम नामक उत्तक पाया जाता है जो जल के परिवहन के लिए उत्तरदायी होता है। इस प्रश्न में हमसे पूछा गया है कि जाइलम उत्तक में कितने प्रकार के अवयव पाए जाते हैं, उनके नाम हमें लिखना है। अब आइए इस प्रश्न का हम उत्तर लिखते हैं। पौधों में जाइलम उत्तक चार प्रकार के अवयवों से मिलकर बना होता है। उसमें पहला है जाइलम ट्रैकिड्स, जिसे वाहिनिका भी कहा जाता है। अगला है जाइलम वाहिका, तीसरा नंबर में है जाइलम पैरेन्काइमा और चौथा नंबर है जाइलम फाइबर। यानी पौधों में जाइलम नामक उत्तक चार प्रकार के अवयवों से मिलकर बना होता है, जाइलम ट्रैकिड्स, जाइलम वाहिका, जाइलम पैरेन्काइमा और जाइलम फाइबर। अब हम अगला प्रश्न देखेंगे। प्रश्न संख्या 3, पौधों में सरल उत्तक जटिल उत्तक से किस प्रकार भिन्न होते हैं? इस प्रश्न में हमें पौधों में सरल उत्तक और जटिल उत्तक के मध्य अंतर स्पष्ट करना है। हम लिखेंगे पौधों में सरल उत्तक तथा जटिल उत्तक में निम्नलिखित अंतर होता है। अब एक तरफ हम लिखेंगे सरल उत्तक और दूसरे तरफ लिखेंगे जटिल उत्तक। सरल उत्तक एक ही प्रकार की कोशिकाओं के बने होते हैं, जबकि जटिल उत्तक एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं के बने होते हैं। ये पहला अंतर है सरल उत्तक और जटिल उत्तक के मध्य। सरल उत्तक में क्या होता है कि इसमें एक ही प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, लेकिन जटिल उत्तक में एक से अधिक प्रकार की कोशिकाएं होती हैं।
अगला अंतर यह है कि सरल ऊतक में कोशिकाओं की कोशिका भित्ति पतली होती है, जबकि जटिल ऊतक में कोशिकाओं की कोशिका भित्ति मोटी होती है। अगर हम उदाहरण की बात करें तो सरल ऊतक का उदाहरण है पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा इत्यादि, लेकिन जटिल ऊतक का उदाहरण है जाइलम, फ्लोएम इत्यादि। इस प्रकार इस प्रश्न का उत्तर हमने लिख लिया। अब हम अगला प्रश्न देखेंगे। अगला है प्रश्न संख्या चार, कोशिका भित्ति के आधार पर पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा के बीच भेद स्पष्ट करें। अब आइए इसका हम उत्तर लिखने की कोशिश करते हैं। पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा के बीच निम्नलिखित प्रकार का अंतर होता है। सबसे पहले हम बात करेंगे पैरेन्काइमा की। यह जीवित कोशिकाओं का समूह है जिसमें कोशिका भित्ति पैक्टिन तथा सेलुलोज का बना होता है। पैरेन्काइमा एक सरल ऊतक है जो जीवित कोशिकाओं का एक समूह है। इसकी खासियत यह है कि इसमें जो कोशिका भित्ति होती है वह पैक्टिन और सेलुलोज का बना होता है। यह गोलाकार कोशिका भित्ति वाली कोशिकाओं से बनी होती है। पैरेन्काइमा में जो कोशिकाएं होती हैं इसकी कोशिका भित्ति गोलाकार होती हैं, यानी गोलाकार वाली कोशिकाओं से बनी होती है। इसी प्रकार अगर कॉलेनकाइमा की बात किया जाए तो यह भी जीवित कोशिकाओं का समूह है जिसमें कोशिका भित्ति पैक्टिन तथा सेलुलोज का बना होता है। जैसा कि पैरेन्काइमा में होता है वैसे ही कॉलेनकाइमा में भी जीवित कोशिकाओं का समूह पाया जाता है और इसमें जो कोशिका भित्ति होती है वह भी पैक्टिन और सेलुलोज का बना होता है। यह बहुभुजी कोशिका भित्ति का बना होता है। इसमें जो कोशिका भित्ति होती है वह बहुभुजी होती है। अगला है स्क्लेरेन्काइमा। यह निर्जीव कोशिकाओं का बना होता है। स्क्लेरेन्काइमा एक ऐसा ऊतक है जिसमें कोशिकाएं निर्जीव होती हैं, जिसमें कोशिका भित्ति लिग्निन का बना होता है। कोशिका भित्ति मोटी एवं मजबूत होती है। स्क्लेरेन्काइमा में जो कोशिका भित्ति होती है वह मोटी होती है और मजबूत होती है। इस प्रकार इस प्रश्न में हमने पैरेन्काइमा, कॉलेनकाइमा और स्क्लेरेन्काइमा के मध्य उनकी कोशिका भित्ति के आधार पर अंतर स्पष्ट किया। अब हम अगला प्रश्न देखेंगे।
अब हम देखेंगे प्रश्न संख्या पांच, रंध्र के क्या कार्य हैं? पत्तियों के एपिडर्मिस में छोटे छोटे छिद्र होते हैं जिन्हें रंध्र कहा जाता है। पत्तियों में कोशिकाओं की जो बाहरी परत होती है इसे एपिडर्मिस कहा जाता है और इसी एपिडर्मिस में अनेक छोटे छोटे छिद्र पाए जाते हैं जिन्हें रंध्र यानी स्टोमाटा कहा जाता है।
रंध्र प्रकाश संश्लेषण तथा श्वसन के दौरान गैसीय आदान प्रदान में सहायक होते हैं। पौधे प्रकाश संश्लेषण और श्वसन की क्रिया के दौरान वायुमंडल से गैसों का आदान प्रदान करते हैं और इस प्रकार गैसीय आदान प्रदान में यही रंध्र सहायक होते हैं। पौधों में वाष्पोत्सर्जन के दौरान जलवाष्प रंध्र से होकर ही बाहर निकलती हैं। पौधों में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया होती है। वाष्पोत्सर्जन क्या है? न पौधों के शरीर से जल का वाष्प के रूप में हानि होना ही वाष्पोत्सर्जन कहलाता है। और इस प्रकार पौधों में जब वाष्पोत्सर्जन की क्रिया होती है तो जलवाष्प रंध्र से होकर ही बाहर निकलती है। तो इस प्रकार रंध्र जो है ये पौधों के लिए काफी उपयोगी है। अगला प्रश्न पूछा गया है, तीनों प्रकार के पेशीय रेशों में चित्र बनाकर अंतर स्पष्ट करें। अब आइए इस प्रश्न का हम उत्तर लिखते हैं। तीन प्रकार के पेशीय ऊतक का नाम निम्नलिखित हैं। पहला है रेखित पेशी, दूसरा है चिकनी पेशी और तीसरा है कार्डिक पेशी। किसी भी जंतु में तीन प्रकार के पेशीय पाए जाते हैं, रेखित पेशी, चिकनी पेशी और कार्डिक पेशी। अब इन तीनों प्रकार के पेशियों का चित्र बनाकर हमें अंतर स्पष्ट करना है। पहला है रेखित पेशी। रेखित पेशी का चित्र इस प्रकार है। इस प्रकार के पेशी में अनेक धारियां, अनेक रेखा बनी हुई होती हैं, इसीलिए इस प्रकार के पेशी को रेखित पेशी कहा जाता है। ये पेशी हमारी हड्डियों के साथ जुड़ी हुई होती हैं, इसीलिए हम अपनी इच्छा अनुसार इन सभी पेशियों को गति करा सकते हैं। अगला है चिकनी पेशी। इसका चित्र इस प्रकार का है। इसमें जो पेशियां होती हैं वह तर्क रूपी होती हैं, यानी बीच में मोटी और दोनों किनारे पतली होती हैं। चिकनी पेशी में कोई धारियां नहीं होती हैं, इसीलिए इससे चिकनी पेशी कहा जाता है। और इस प्रकार के पेशी का गति हमारी इच्छा अनुसार नहीं होती है। अगला प्रकार का पेशी है कार्डिक पेशी। इसका चित्र इस प्रकार का होता है। कार्डिक पेशी हमारी हृदय में पाई जाती है और जीवन भर ये लयबद्ध तरीके से गति करती है। अगला है प्रश्न संख्या सात, कार्डियक यानी हृदय पेशी का विशेष कार्य क्या है? अब आइए इस प्रश्न का हम उत्तर लिखते हैं। हृदय की पेशियों को कार्डियक पेशी कहा जाता है। ये अनिच्छित पेशियां होती हैं, अर्थात इन पेशी की गति हमारी इच्छा के अनुसार नहीं होती है। हृदय की पेशियां जीवन भर लयबद्ध होकर प्रसार एवं संकुचन करती रहती हैं, जिससे हृदय धड़कता है। हृदय की पेशियां क्या करती हैं कि ये जीवन भर लयबद्ध होकर प्रसार एवं संकुचन करती रहती हैं, जिसके कारण हृदय धड़कता है। यानी कार्डियक पेशी जो है ये कभी रुकती नहीं है।
अब हम देखेंगे प्रश्न संख्या आठ, रेखित, अरेखित तथा कार्डियक यानी हृदय पेशियों में शरीर में स्थित कार्य और स्थान के आधार पर अंतर स्पष्ट करें। इस प्रश्न में हमें तीनों प्रकार के पेशियों के मध्य अंतर स्पष्ट करना है। तो आइए इस प्रश्न का हम उत्तर लिखते हैं। रेखित, अरेखित तथा कार्डियक पेशी में निम्नलिखित अंतर हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे रेखित पेशी की। ये पेशियां अधिकतर हड्डियों से जुड़ी होती हैं तथा हम अपनी इच्छानुसार शारीरिक गति करा सकते हैं। रेखित पेशियां जो हैं ये सामान्य रूप से हड्डियों से जुड़ी हुई होती हैं, जिसके कारण इन पेशी की गति हम अपनी इच्छानुसार करा सकते हैं। इन पेशियों पर रेखाएं या धारियां होती हैं और इस कारण इन्हें रेखित पेशी कहा जाता है। इन प्रकार के पेशियों को रेखित पेशी इसलिए कहा जाता है क्योंकि इनके ऊपर रेखाएं या धारियां बनी हुई होती हैं। अगला प्रकार का पेशी है अरेखित पेशी। ये पेशियां आंतरिक अंगों जैसे आहार नाल, रक्त नलिका आदि के गतियों में सहायक होते हैं, जो कि हमारे इच्छानुसार नहीं होती हैं। हमारी आंतरिक अंगें जैसे कि हमारी आहार नाल, रक्त नलिका इत्यादि में गति होती है और इस प्रकार की गति हमारे इच्छा के अनुसार नहीं होती है और इस प्रकार के गति के लिए जिम्मेदार होती हैं अरेखित पेशियां, अर्थात ये अनिच्छिक पेशियां हैं। चूंकि अरेखित पेशी की गति हमारी इच्छा अनुसार नहीं होती है, इसलिए ये पेशियां अनिच्छिक पेशियां हैं। इन पेशियों पर कोई रेखा नहीं होती है, इसलिए इन्हें आरेखित पेशियां कहा जाता है। कार्डियक पेशी, हृदय की पेशियों को कार्डियक पेशी कहा जाता है। जो हमारी हृदय में पेशियां पाई जाती हैं, इसे कार्डियक पेशी कहा जाता है। ये अनिच्छिक पेशियां होती हैं। हमारी हृदय की धड़कन हमारी इच्छा के अनुसार नहीं होती हैं, अर्थात इनमें जो पेशियां होती हैं ये अनिच्छिक पेशियां होती हैं। हृदय की पेशियां जीवन भर लयबद्ध होकर प्रसार एवं संकुचन करती रहती हैं, जिससे हृदय धड़कता है। हृदय की पेशियां जीवन भर लयबद्ध तरीके से प्रसार और संकुचन करती हैं, जिसके कारण हृदय धड़कता रहता है। अब हम देखेंगे अभ्यास का प्रश्न संख्या नौ, न्यूरॉन का एक चिन्हित चित्र बनाइए। इस प्रश्न के जवाब में हमें न्यूरॉन का एक चिन्हित चित्र बनाना है। न्यूरॉन का चित्र इस प्रकार होगा। न्यूरॉन एक ऐसा कोशिका है जो हमारे तंत्रिका तंत्र का हिस्सा होता है। इसमें जो ऊपर में धागे जैसी संरचनाएं होती हैं, इससे ध्रुमिका कहा जाता है।
इसकी कोशिका में एक केंद्रक होती है, जिस प्रकार सभी कोशिकाओं में केंद्रक होती है, ठीक वैसे ही न्यूरॉन की कोशिका में भी एक केंद्रक पाई जाती है। अब ये न्यूरॉन की जो कोशिका है, इसकी एक लंबी पूंछ निकली हुई होती है जिसे तंत्रिकाक्ष कहा जाता है, और इसके अंतिम सिरा होती है जिसे तंत्रिका का अंतिम सिरा कहा जाता है। सभी प्रकार की कोशिकाओं की तरह इस कोशिका में भी कोशिका काय पाया जाता है। तो इस प्रकार न्यूरॉन का एक चिन्हित चित्र बनाया जा सकता है। अब हम देखेंगे प्रश्न संख्या दस। प्रश्न संख्या दस में पूछा गया है, निम्नलिखित के नाम लिखें। पहला क्वेश्चन है, उत्तक जो मुंह के भीतरी अस्तर का निर्माण करता है। मुंह के भीतरी अस्तर का निर्माण करने वाला उत्तक का क्या नाम है? सही जवाब होगा सरल शल्की एपिथेलियम उत्तक। अगला प्रश्न है, उत्तक जो मनुष्य में पेशियों को अस्थि से जोड़ता है। सही जवाब होगा कंडरा। कंडरा ऐसी संरचना है, ऐसी उत्तक है जो पेशी और अस्थि को आपस में जोड़ती है। इसी प्रकार अगला प्रश्न पूछा गया है, उत्तक जो पौधों में भोजन का संवहन करता है। ऐसा कौन सा उत्तक है जो पौधों में भोजन का स्थानांतरण करता है? इसका सही जवाब होगा फ्लोएम। प्रश्न संख्या डी में पूछा गया है, उत्तक जो हमारे शरीर में वसा का संचय करता है। वसा का संचय करने वाला उत्तक का क्या नाम है? सही जवाब होगा वसामय उत्तक। अगला प्रश्न है, तरल आधात्री सहित संयोजी उत्तक। एक ऐसा संयोजी उत्तक का नाम हमें बताना है जो तरल हो। सही जवाब होगा रक्त। इसी प्रकार अगला प्रश्न पूछा गया है, मस्तिष्क में स्थित उत्तक। मस्तिष्क में कौन सा उत्तक स्थित होता है? सही जवाब होगा तंत्रिका उत्तक। अब हम देखेंगे अभ्यास का प्रश्न संख्या ग्यारह। निम्नलिखित में उत्तक के प्रकार की पहचान करें। प्रश्न में दिया गया है त्वचा, पौधे का वल्क, अस्थि, वृक्कीय नलिका स्तर और संवहन बंडल। इस प्रश्न में हमें निम्नलिखित उत्तक के प्रकार की पहचान करना है। पहला है त्वचा, ये किस प्रकार के उत्तक हैं? इसका जवाब होगा शल्की एपिथेलियम उत्तक। अगला है पौधे का वल्क, ये किस प्रकार के उत्तक हैं? सही जवाब है सरल स्थायी उत्तक। इसी प्रकार अस्थि जो है वह संयोजी उत्तक का प्रकार है। वृक्कीय नलिका स्तर घनाकार एपिथेलियम उत्तक है। इसी प्रकार संवहन बंडल जो है ये जटिल स्थायी उत्तक है। तो इस प्रकार प्रश्न संख्या ग्यारह का जवाब हमने लिख लिया। अब हम देखेंगे प्रश्न संख्या बारह।
अगला है प्रश्न संख्या बारह, पैरेन्काइमा ऊतक किस क्षेत्र में स्थित होते हैं? पैरेन्काइमा ऊतक पत्तियों, तने, फूल तथा जड़ में पाए जाते हैं। पत्तियों में पैरेन्काइमा ऊतक में क्लोरोफिल पाया जाता है। इस पैरेन्काइमा को क्लोरेनकाइमा कहा जाता है। पत्तियों में जो पैरेन्काइमा ऊतक पाई जाती हैं, इसमें क्लोरोफिल पाए जाने के कारण इस पैरेन्काइमा ऊतक को क्लोरेनकाइमा कहा जाता है। जलीय पौधों में पैरेन्काइमा तैरने के लिए उत्प्लावन बल प्रदान करती हैं। इस पैरेन्काइमा को एरेनकाइमा कहा जाता है। जलीय पौधों में क्या होता है कि इसमें जो पैरेन्काइमा ऊतक होती हैं, ये पौधों को तैरने के लिए उत्प्लावन बल प्रदान करती हैं और इसी के कारण से इस पैरेन्काइमा ऊतक को एरेनकाइमा कहा जाता है। अगला है प्रश्न संख्या तेरह, पौधों में एपिडर्मिस की क्या भूमिका है? पौधों की पूरी सतह एपिडर्मिस से ढकी रहती है, जिससे सभी भागों की रक्षा होती है। सबसे पहले तो हमें जानना होगा एपिडर्मिस होता क्या है। पौधों की जो बाहरी सतह होती है, कोशिकाओं की जो बाहरी परत होती है, उसे एपिडर्मिस कहा जाता है। और पौधे की पूरी सतह जो होती है ये एपिडर्मिस से ढकी हुई रहती है, जिसके कारण पौधे के सभी भागों की रक्षा होती है। एपिडर्मिस पौधों में प्राय एक मोम जैसी जल प्रतिरोधी परत बनाती है, जिससे जल की हानि को रोका जा सकता है। एपिडर्मिस में क्या होता है कि इसमें मोम जैसी जल प्रतिरोधी परत एक बनी हुई रहती है, जिसके कारण पौधों के शरीर से जल की हानि नहीं हो पाती है। पत्तियों के एपिडर्मिस में छोटे-छोटे छिद्र होते हैं, जिन्हें रंध्र कहा जाता है, और यह गैसों का आदान प्रदान तथा वाष्पोत्सर्जन क्रिया में सहायक होते हैं। पौधे प्रकाश संश्लेषण और श्वसन की क्रिया के दौरान गैसों का आदान प्रदान करती हैं और इस गैसों के आदान प्रदान का जो प्रक्रिया होता है ये रंध्र के द्वारा होता है और ये रंध्र मौजूद होते हैं पत्तियों के एपिडर्मिस में। जड़ों में एपिडर्मिस की कोशिकाएं जल के अवशोषण का कार्य करती हैं। जड़ में जो एपिडर्मिस होती हैं, इसी एपिडर्मिस की कोशिकाएं मिट्टी से जल का अवशोषण करती हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि पौधों में एपिडर्मिस की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। अब हम देखेंगे अभ्यास का प्रश्न संख्या चौदह। इसमें पूछा गया है छाल यानी कॉर्क किस प्रकार सुरक्षा ऊतक के रूप में कार्य करता है। पौधों के बाहरी सतह में छाल का निर्माण होती है और ये छाल पौधों में एक सुरक्षा ऊतक के रूप में कार्य करता है। इस प्रश्न के जवाब में हमें बताना है कि छाल जो है ये पौधों में किस प्रकार सुरक्षा ऊतक के रूप में कार्य करता है। अब आइए इस प्रश्न का हम उत्तर लिखते हैं।
वृक्ष की आयु बढ़ने पर उसके बाह्य सुरक्षात्मक ऊतकों में कुछ परिवर्तन होता है। जैसे जैसे वृक्ष की आयु बढ़ने लगती है, उसकी बाहरी परत एक सुरक्षात्मक ऊतक के रूप में परिवर्तित हो जाती है। एक दूसरे विभाजित की पट्टी तने के एपिडर्मिस के स्थान ले लेती है। बाहरी सतह की कोशिकाएं इस सतह से अलग हो जाती हैं, जो पौधों पर बहुत परतों वाली मोटी छाल का निर्माण करती है। इन छालों की कोशिकाएं मृत होती हैं, जिससे कोई अंत कोशिकीय स्थान नहीं होती हैं और इस प्रकार छाल जो है वह वृक्ष को सुरक्षा प्रदान करती है। इनकी भित्ति पर सुबेरिन नामक पदार्थ होता है, जो इन छालों को हवा तथा पानी के लिए अभेद्य बनाता है। छाल की भित्ति में सुबेरिन नामक पदार्थ पाया जाता है और सुबेरिन की उपस्थिति के कारण ही छाल हवा और पानी के लिए अभेद्य बन जाता है। इस प्रकार पौधों में छाल एक सुरक्षा ऊतक के रूप में कार्य करता है। अब हम अगला प्रश्न देखेंगे। अगला है प्रश्न संख्या पंद्रह। निम्न दी गई तालिका को पूर्ण करें। इस प्रश्न में एक तालिका दी गई है, इसमें स्पष्ट रूप से बताया गया है कि स्थायी ऊतक जो है ये दो प्रकार के होते हैं, सरल और जटिल। सरल ऊतक जो है ये तीन प्रकार के होते हैं, उसमें एक प्रकार का नाम दिया गया है कॉलेनकाइमा और दो प्रकार का नाम खाली छोड़ दिया गया है जो कि हमें भरना है। इसी प्रकार जटिल ऊतक जो है ये दो प्रकार के हैं, जिसमें एक प्रकार का नाम दिया गया है जाइलम और दूसरा प्रकार हमें खुद भरना है। तो इस प्रकार इस तालिका को हमें पूर्ण करना है। सरल ऊतक जो है ये तीन प्रकार के होते हैं, पहला है पैरेन्काइमा, दूसरा है कॉलेनकाइमा जो कि दिया गया है और तीसरा है स्क्लेरेन्काइमा। इसी प्रकार जटिल ऊतक जो है ये दो प्रकार हैं, पहला है जाइलम जो कि दिया गया है और दूसरा है फ्लोएम। तो इस प्रकार इस प्रश्न में तालिका को हमने पूर्ण किया। इस video में हमने पूरे अभ्यास के सभी प्रश्न का प्रश्न संख्या एक से लेकर प्रश्न संख्या पंद्रह तक सभी प्रश्न का उत्तर जाना। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूं ये video आपके लिए काफी फायदेमंद हुई होगी और इस video से आपने काफी कुछ सीखा होगा। ये video आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही अगर आप हमारे YouTube channel science platform को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें ताकि हर नई वीडियोस के अपडेट्स आप तक आसानी से पहुंच सके। स्टूडेंट्स, इस video को लाइक जरूर कर दें। तब तक के लिए बाय।